नूर जहां सिसक सिसक कर मर गई लेकिन कराची चडिया घर के कई और जानवर भी मुनासिब खुराक ना मिलने और देखबाल ना होने से मौत के दहाने पर पहुच गए है अगर ये कहा जाए के शेहर काईद का चडिया घर ऐसी वाहिद जेल है जहां तमाम केदी बेगुना है तो गलत नहीं होगा गैर फितरी महौल और गिजा की किलत के 22 जानवर लागर हो चुके हैं और एडमिनिस्ट्रेटर कराची सब अच्छा है कहकर खुद को मुतमाइन करने में मसरूफ है जबर न्यूज ने तहकीकात की तो मालूम हुआ कि चुडिया घर का स्टाफ तकरीबन 140 अफराद पर मुश्तमिल है और इन में से अकसरियत सिक्यूरिटी के फराइज अंजाम देती है बेशतर मुलाजमीन गेर तर्बियत याफता और अनपड़ है जानवरों का सिर्फ एक डॉक्टर है यही वज़ा है कि बिमार जानवरों का बरवक्त इलाज मुम्किन नहीं हो पाता चिडियागर के कुल बज़िट में से 80% मुलाजमीन की तनखोव पर खर्च होता है और जू का इनिसार इंदाग पर है यहाँ बंदर और बरमानस का लोगों के दिये हुए खाने पर घुजारा है कुदरती महौल और मुनासिब खुराक ना मिलने के बाइस जनवरों की सहत मसलसल खराब हो रही है कच्छवे मुनासिब देखबाल ना होने से निढ़ाल है जबके शेर और टाइगर खुराक ना मिलने के बाइस कमजोर हो चुके है शेर की हालत ज्यादा खराब है और वो अमूमन बेठा नजर आता है जंगल के बाश्चा की हालत का अंदाजा आप इस वीडियो और तसवीर से लगा सकते है खुराग की किल्ट और बरवक्त इलाज ना होने के बाइस 24 नुमबर 2021 को सफेश शेर का इंतकाल हो गिया था सोशल मीडिया पर तनकीद हुई तो इंतिजामिया ने पहले मौत की वज़ा टी बी का मर्स करार दिया फिर डायरेक्टर को हटा कर तहकीकात का हुकुम भी दे दिया था शेरो जैसा हाल हिरनो का भी है मौनासिम मौहल ला मिलने के बाइस हिरल लागर हो चुके है दिसमबर 2022 को यहां सवा चार कड़ों रुपे के ठेकों में मुबयान करप्शन सामने आई थी और मामला हाई कोड तक पौज गिया था मार्स 2023 में रकम की बरवक्त अदाई की ना होने पर ठेकेदार ने ख़त लिखकर खुराग की फरामी रोकने का एलान कर दिया था ठेकेदार ने वाज़े कर दिया था तुराग बंद कर दी गई थी ठेकेदार को चार माह तक पैसे ना मिले तो उसे खाने की सप्लाई रोकना पड़ी थी शायद इनी वजुहात के बाइस साबिक सदर आसिफ जर्दारी की सहबजादी बक्तावर बुटो जर्दारी ने कराची चड़िया घर को बंद करने का मतालबा किया है वो कहती है चड़िया घर बंद कर देना चाहिए क्योंकि इसे समालना कराची मिंस्पल कॉर्पिरेशन के बस की बात नहीं वक्तावर बुटो और दीगर रहनुमाओं ने चड़िया घर बंद करने के बायानात दिये तो माफिया ने खर्द और रुपे की जमीर हड़ब करने के तरीके तलाश करना शुरू कर दिये कराची का चड़िया घर 33 एकर रगबे पर फैला हुआ है और पाकिस्तान के बड़े चड़िया घरों में शुमार किया जाता है मोसिन रजा जबर नियूस कराची